विश्व का भूगोल यानी World Geography काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। तो आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना और वीडियो देखने के बाद आप ये ज़रूर बोलोगे वाह भाई क्या वीडियो बनाता है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study I Q GK पर। फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए विश्व का भूगोल में अफ्रीका का भूगोल के मोस्ट इंपॉर्टेंट 90 क्वेश्चन एक ही वीडियो में लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, अगर आपने फ्रेंड्स ये सभी क्वेश्चन अच्छे से रट लिए, एग्जाम में आपको ज़्यादातर क्वेश्चन मेरी वीडियो से ही मिलेंगे। फ्रेंड्स मैंने आपके लिए सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड लिए हैं, वही क्वेश्चन लेके आया हूँ जो क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो आप एग्जाम से पहले ये सभी क्वेश्चन अच्छे से रट लेना, एग्जाम में आपको बहुत हेल्प मिलेगी। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ ये जो अफ्रीका का भूगोल है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें से दो क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स आप एक एक क्वेश्चन अच्छे से कर लेना। स्टार्ट कर लेते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो आंसर इसका जो अफ्रीका महाद्वीप है ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। और फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि पहले नंबर पे जो है वो एशिया है, दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है अफ्रीका, तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है उत्तरी अमेरिका, चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप है दक्षिणी अमेरिका, पांचवा सबसे बड़ा महाद्वीप है अंटार्कटिका और छठवां सबसे बड़ा महाद्वीप है यूरोप और सातवां सबसे बड़ा है ऑस्ट्रेलिया। मतलब फ्रेंड्स ये रैंक वाइज मैंने सातों अरेंज कर दिए हैं आपके लिए। अगला क्वेश्चन हमारा है, किस महाद्वीप को तीनों रेखाएं कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा काटती है? तो सही आंसर है जो अफ्रीका महाद्वीप है यहाँ से तीनों अक्षांश रेखा यानी कि कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा गुजरती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन हमारा है, विक्टोरिया झील किस नदी पर स्थित है? सही आंसर इसका जम्बेजी नदी के ऊपर विक्टोरिया झील स्थित है। और फ्रेंड्स एग्जाम में क्वेश्चन आपसे यही पूछा जाएगा, दुनिया की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो आपका आंसर होगा विक्टोरिया झील जो है ये दुनिया की सबसे बड़ी झील है और ये अफ्रीका महाद्वीप की भी सबसे बड़ी झील है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, ऐसा कौन सा महाद्वीप है जो चारों गोलार्ध में स्थित है? सही आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप जो है ये चारों गोलार्ध में स्थित है। फ्रेंड्स मैं आपको ये चीज ग्लोब बना के समझाता हूँ, आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा। फ्रेंड्स अगर सपोज करो ये हमारा अगर पृथ्वी है, आप सभी को पता है फ्रेंड्स बीच में से विषुवत रेखा गुजरती है जिसको कि हम जीरो डिग्री इक्वेटर भी बोलते हैं, ठीक है। आप ये देखो फ्रेंड्स अगर अफ्रीका महाद्वीप कुछ इस तरह का है, ठीक है, अगर यहाँ पे अफ्रीका महाद्वीप स्थित है तो देखो फ्रेंड्स जो जीरो डिग्री इक्वेटर होता है मतलब विषुवत रेखा का जो ऊपर वाला हिस्सा होता है उसको हम उत्तरी गोलार्ध बोलते हैं, ठीक है। जो नीचे वाला हिस्सा होता है उसको हम बोलते हैं दक्षिणी गोलार्ध। तो दो मतलब दो गोलार्ध में तो स्थित है, लेकिन आपको फ्रेंड्स ये भी बताना चाहिए कि एक सेंटर से यहाँ से जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन जिसको कि हम प्रधान माध्यान्ह रेखा भी बोलते हैं, ठीक है, जीरो डिग्री प्रधान माध्यान्ह रेखा भी बोलते हैं, वो अफ्रीका से होकर गुजरती है। तो आप ये देखो इस तरफ वाला एक हिस्सा इस तरफ हो गया अफ्रीका का और इस तरफ भी हो गया, ठीक है, मतलब दो हिस्से इस तरफ हो गए, दो गोलार्ध इस तरफ हो गए और दो ये हो गए, मतलब फ्रेंड चारों गोलार्ध में स्थित है अफ्रीका महाद्वीप। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार पूछा गया ये। अगला प्रश्न कर लेते हैं, जिब्राल्टर जलसंधि किन दो महाद्वीप को आपस में अलग करती है? तो आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप और यूरोप महाद्वीप को जिब्राल्टर जलसंधि आपस में अलग करती है। फ्रेंड्स अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि जो जिब्राल्टर जलसंधि है ये अफ्रीका महाद्वीप के कौन से देश और यूरोप महाद्वीप के कौन से देश को आपस में अलग करती है, तो आपको पता होना चाहिए अफ्रीका महाद्वीप का जो मोरक्को देश है और यूरोप महाद्वीप का जो स्पेन देश है इसको आपस में जिब्राल्टर जलसंधि अलग करती है।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस महाद्वीप को काला और अंध महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है? तो आंसर इसका जो अफ्रीका महाद्वीप है इसे काला और अंध महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट है ये भी, एटलस पर्वत किस महाद्वीप में स्थित है? सही आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है एटलस पर्वत। एटलस पर्वत की सबसे ऊंची चोटी का क्या नाम है? सही आंसर इसका टॉपकल जो है ये एटलस पर्वत की सबसे ऊंची चोटी का नाम है। फ्रेंड्स मैं आपको सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि फ्रेंड्स यही क्वेश्चन है जो हर एग्जाम में 50 से ज़्यादा बार रिपीट हुए हैं। तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो देश के, अगर आपने फ्रेंड्स ये सभी क्वेश्चन अच्छे से रट लिए, ज़्यादातर क्वेश्चन आपको मेरी वीडियो से ही मिलेंगे। अगला प्रश्न कर लेते हैं, किस क्षेत्र को अफ्रीका में नील नदी का उपहार भी कहा जाता है? तो सही आंसर इसका जो मिस्र है, जिसे कि हम इजिप्ट के नाम से भी जाना जाता है, ये अफ्रीका का देश है जिसे कि नील नदी का उपहार भी कहा जाता है। और फ्रेंड्स अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि जो मिस्र यानी कि जो इजिप्ट है इसकी राजधानी क्या है, तो इसकी राजधानी है कैरो। यहाँ पे लिख देता हूँ क्या है, ई कैरो जो है इसकी राजधानी है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला प्रश्न हमारा है, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा रेगिस्तान यानी डेजर्ट कौन सा है? सही आंसर है जो सहारा रेगिस्तान है जो कि अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है, ये दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा रेगिस्तान है यानी कि डेजर्ट है। और फ्रेंड्स जो क्वेश्चन नंबर इलेवन करवा रहा हूँ, ये कंफ्यूज नहीं होना इसमें, आपने दोनों ध्यान से समझना है आपने। दुनिया का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान यानी डेजर्ट कौन सा है? तो सही आंसर इसका सहारा रेगिस्तान जो कि अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है, दुनिया का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान है। फ्रेंड्स यहाँ पे पूछा गया था सबसे बड़ा और यहाँ पूछा गया था सबसे गर्म। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखो जो जो सहारा रेगिस्तान है ना, ये तीसरा सबसे रेगिस्तान है। जो नंबर एक पे है फ्रेंड्स वो अंटार्कटिका है। ठीक है, अंटार्कटिका जो है ये सबसे बड़ा रेगिस्तान है। ठीक है, दूसरे नंबर पे अगर हम बात करें, दूसरा है आर्कटिक। ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ आर्कटिक दूसरा सबसे बड़ा रेगिस्तान है और तीसरा है सहारा रेगिस्तान। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा है, अफ्रीका में बहने वाली जायरे नदी का दूसरा नाम क्या है? तो सही आंसर इसका जो कांगो नदी है ये अफ्रीका में बहने वाली जायरे नदी का दूसरा नाम है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका में कौन सी झील भूमध्य रेखा से होकर गुजरती है? तो आंसर इसका जो विक्टोरिया झील है अफ्रीका में, ये भूमध्य रेखा से होकर गुजरती है। इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंचे शिखर का क्या नाम है? तो सही आंसर इसका किलिमंजारो जो है ये अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंचा शिखर है। और फ्रेंड्स इसकी जो ऊंचाई है वो है पाँच हज़ार आठ सौ पंचानवे मीटर और ये अफ्रीका का जो तंजानिया देश है वहाँ पर स्थित है किलिमंजारो, जो कि अफ्रीका का सबसे ऊंचा शिखर है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, कालाहारी रेगिस्तान किन दो नदियों के बीच में स्थित है? तो सही आंसर इसका ऑरेंज नदी और जाम्बेजी नदी के बीच में कालाहारी रेगिस्तान स्थित है। फ्रेंड्स अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि कालाहारी रेगिस्तान कहाँ पर स्थित है तो आपको पता होना चाहिए अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, किस महाद्वीप में सबसे ज़्यादा देश हैं? तो सही आंसर इसका जो अफ्रीका महाद्वीप है यहाँ पे सबसे ज़्यादा देश हैं।
अगला प्रश्न कर लेते हैं, दुनिया का दूसरा सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला महाद्वीप कौन सा है? तो आंसर इसका जो अफ्रीका महाद्वीप है, ये दुनिया का दूसरा सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला महाद्वीप है। पर आपको पता होना चाहिए नंबर एक पे क्या है? एशिया, जहाँ पे सबसे ज़्यादा जनसंख्या रहती है, और दूसरे नंबर पे है अफ्रीका महाद्वीप। अगर आपसे फ्रेंड्स ये पूछा जाए कि दुनिया का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश कौन सा है, तो आपको पता होना चाहिए नंबर एक पे जो है वो चीन है और नंबर दो पे है हमारा देश भारत। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका की कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है? तो सही आंसर इसका जो कांगो नदी है अफ्रीका की, ये भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, अफ्रीका की कौन सी नदी मकर रेखा को दो बार काटती है? तो सही आंसर इसका लिम्पोपो नदी जो है अफ्रीका की, ये मकर रेखा को दो बार काटती है। फ्रेंड्स ये सभी क्वेश्चन एक अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, तो फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन आप अच्छे से रट के जाना एग्जाम से पहले। अगला प्रश्न कर लेते हैं, विश्व का सबसे गर्म स्थान कौन सा है? तो सही आंसर इसका अल अजीजिया जो है ये विश्व का सबसे गर्म स्थान है और फ्रेंड्स ये लीबिया में स्थित है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में आपको नब्बे क्वेश्चन करवाने वाला हूँ अफ्रीका के। जब आपके नब्बे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे मैं आपको यही क्वेश्चन एक बार फिर से रिवाइज भी करवाने वाला हूँ, ताकि फ्रेंड्स आपको सारे के सारे क्वेश्चन इसी वीडियो में हमेशा के लिए याद हो जाएं और आपको नोट्स बनाने की जरूरत ना पड़े। तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना, रिविजन वाला पार्ट जरूर देखना और वीडियो के एंड में दो क्वेश्चन का मैंने टेस्ट भी रखा है, दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट करके जरूर देना है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप और दुनिया की सबसे बड़ी झील का क्या नाम है? तो सही आंसर इसका जो विक्टोरिया झील है, ये अफ्रीका महाद्वीप की भी सबसे बड़ी झील है और दुनिया की भी सबसे बड़ी झील है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप के किस झील को धुआं जो गरजे भी कहा जाता है? तो आंसर इसका जो विक्टोरिया झील है अफ्रीका की, इसे धुआं जो गरजे के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, अफ्रीका महाद्वीप के उत्तरी पूर्वी हिस्से को क्या कहते हैं? सही आंसर इसका हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहा जाता है अफ्रीका महाद्वीप के उत्तरी पूर्वी हिस्से को। अगला प्रश्न कर लेते हैं, हॉर्न ऑफ अफ्रीका यानी कि अफ्रीका की सींग में कितने देश शामिल हैं? तो सही आंसर इसका तीन देश शामिल है हॉर्न ऑफ अफ्रीका में। फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए जो अफ्रीका महाद्वीप है ना फ्रेंड्स, वो कुछ इस तरह का है, ठीक है। ये वाला हिस्सा है ना फ्रेंड्स, देखो मैं समझाता हूँ आपको, कुछ इस तरह का है। फ्रेंड्स देखो ये वाला जो हिस्सा है ना, आप देख रहे हो कुछ सींग की तरह है, ठीक है, इसी को हम हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहते हैं। और इस देश में, इस हिस्से में तीन देश शामिल हैं। तो फ्रेंड्स जो तीन देश हैं वो ये वाले हैं। हॉर्न ऑफ अफ्रीका में शामिल तीन देश कौन से हैं? तो आंसर इसका जो इथोपिया, सोमालिया और जिबूती है, ये अफ्रीका में शामिल तीन देश है। फ्रेंड्स आपको ना इथोपिया की राजधानी, सोमालिया की राजधानी और जिबूती की राजधानी भी पता होनी चाहिए, क्योंकि ये एग्जाम में पूछे गए हैं। तो फ्रेंड्स जो इथोपिया है इसकी राजधानी है उदीस अबाबा, अदीस अबाबा, जो सोमालिया इसकी राजधानी है मोगादिशु, और फिर जो जिबूती है इसकी राजधानी जिबूती ही है। अगला प्रश्न कर लेते हैं हम, अफ्रीका में सबसे अधिक जल विद्युत पैदा करने वाला करीबा बांध किस नदी पर है? तो आंसर इसका जाम्बेजी नदी पर स्थित है। अफ्रीका में सबसे अधिक जल विद्युत पैदा करने वाला करीबा बांध। और फ्रेंड्स एग्जाम में ये भी पूछा गया है कि करीबा बांध किस महाद्वीप में स्थित है? तो आंसर इसका ये अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका में आसवान बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर इसका नील नदी पर स्थित है अफ्रीका में आसवान बांध। फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए जो नील नदी है ये दुनिया की सबसे लंबी नदी है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, आसवान बांध जिसे कि हम नासिर बांध भी कहा जाता कहते हैं किस नदी पर स्थित है? तो आंसर इसका नील नदी पर स्थित है आसवान बांध। अगला प्रश्न कर लेते हैं, नील नदी कहाँ से निकलती है? सही आंसर इसका विक्टोरिया झील जो कि युगांडा में है, यहाँ से नील नदी निकलती है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, नील नदी कहाँ खत्म होती है? सही आंसर इसका भूमध्य सागर में गिरती है नील नदी। अगला प्रश्न कर लेते हैं, किस महाद्वीप को पठारी महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है? तो आंसर इसका जो अफ्रीका महाद्वीप है इसे पठारी महाद्वीप भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, अफ्रीका महाद्वीप में कितने देश हैं? सही आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में कुल मिला के चौवन देश हैं और फ्रेंड्स इसमें जो छह देश हैं वो द्वीपीय देश हैं। क्वेश्चन हमारा है, अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा ज्वालामुखी कौन सा है? सही आंसर इसका माउंट किलिमंजारो जो है ये अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा ज्वालामुखी है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका के किस देश को वना वनों का देश भी कहते हैं? तो आंसर इसका जो कांगो देश है अफ्रीका का, इसे वनों के देश के नाम से भी जाना जाता है। इंपॉर्टेंट है ये। अगला प्रश्न कर लेते हैं, विश्व की सबसे बड़ी महान भ्रंश घाटी जिसे कि हम ग्रेट रिफ्ट वैली भी कहते हैं किस महाद्वीप में स्थित है? सही आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है महान भ्रंश घाटी यानी कि ग्रेट रिफ्ट वैली। अगला प्रश्न कर लेते हैं, सुएज नहर अफ्रीका के किस देश से होकर गुजरती है? तो आंसर इसका मिस्र देश से होकर गुजरती है सुएज नहर अफ्रीका के। अगला प्रश्न कर लेते हैं, मोजाम्बिक चैनल यानी कि मोजाम्बिक जल संधि अफ्रीका के किन दो देशों को जोड़ती है? तो आंसर इसका जो मेडागास्कर और जो मोजाम्बिक है अफ्रीका के देश, इसे मोजाम्बिक चैनल आपस में जोड़ती है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, कालाहारी रेगिस्तान किस महाद्वीप में स्थित है? तो सही आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है कालाहारी रेगिस्तान। अगला प्रश्न कर लेते हैं, कालाहारी रेगिस्तान अफ्रीका के किन दो किन देशों में फैला हुआ है? तो आंसर इसका नामीबिया, बोत्सवाना और दक्षिण अफ्रीका में फैला हुआ है कालाहारी रेगिस्तान अफ्रीका के। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है? सही आंसर इसका जो अल्जीरिया है, ये अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है। और फ्रेंड्स जो अल्जीरिया देश है इसकी राजधानी है अल्जीयर्स। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप का सबसे छोटा देश का क्या नाम है? सही आंसर इसका जो सेशल्स है ये अफ्रीका महाद्वीप का सबसे छोटा देश है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका के उष्णकटिबंधीय क्षेत्र को क्या कहा जाता है? सही आंसर इसका सवाना कहा जाता है अफ्रीका के उष्णकटिबंधीय क्षेत्र को। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका के शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र को क्या कहा जाता है? सही आंसर इसका वेल्ट कहा जाता है अफ्रीका के शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र को।
अगला क्वेश्चन हमारा है, इंपॉर्टेंट है एक भी, अफ्रीका महाद्वीप के किस देश को एशिया और यूरोप का जंक्शन कहा जाता है? तो आंसर इसका जो मिस्र देश है अफ्रीका महाद्वीप का, इसे एशिया और यूरोप का जंक्शन कहा जाता है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, मेरे और भी यूट्यूब चैनल है, अगर आपने मैथ्स और रीजनिंग पढ़नी है बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल की, तो फ्रेंड्स आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर आना पड़ेगा, उसका नाम है RAVI Study I Q maths. Friends यहाँ पे मैथ्स की और रीजनिंग की बहुत एक्सपर्ट लेवल की कोचिंग कराई जाती है। अगर फ्रेंड्स आपने इंग्लिश पढ़ना है तो आपको आना पड़ेगा RAVI Study I Q English पर। फ्रेंड्स यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी की कोचिंग दी जाती है। और फ्रेंड्स मेरा एक मोटिवेशनल और मेरा एक टेक चैनल भी है, वो है रवि टेक टॉक। यहाँ पर देता हूँ रवि टेक टॉक। फ्रेंड्स आप तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे और आपको एग्जाम में क्लियर करने में बहुत मदद मिले। और फ्रेंड्स अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आपको मेरे फेसबुक पेज पे आ जाओ या मेरे इंस्टाग्राम पेज पे आ जाओ या मेरे टेलीग्राम पेज पे आ जाओ। फ्रेंड्स वो है RAVI Study I Q G K, यहाँ पर देता हूँ RAVI Study I Q G K, आपने सर्च करना है, ठीक है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, नील नदी की दो सहायक नदी कौन सी है? तो सही आंसर है इसका नीली नील नदी और श्वेत नील नदी, ये नील नदी की दो सहायक नदी हैं। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका का जंजीबार और पेम्बा द्वीप विश्व में क्यों प्रसिद्ध है? तो आंसर इसका लौंग के उत्पादन के लिए अफ्रीका का जंजीबार और पेम्बा द्वीप प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, लिंग लिविंगस्टोन जलप्रपात अफ्रीका के किस नदी पर स्थित है? तो सही आंसर इसका कांगो नदी पर स्थित है लिविंगस्टोन जलप्रपात अफ्रीका के। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, अफ्रीका की तीन राजधानी का क्या नाम है? फ्रेंड्स ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में अलग अलग तरीके से पूछा जाएगा, ठीक है। तो इसकी तीन राजधानी है, एक है केपटाउन जिसे कि हम विधायी राजधानी भी बोलते हैं, दूसरा है प्रिटोरिया, ये कार्यपालिका राजधानी है अफ्रीका महाद्वीप की, तीसरा है ब्लोमफॉन्टेन जो कि न्यायिक राजधानी है अफ्रीका की। अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि अफ्रीका महाद्वीप की कार्यपालिका राजधानी कौन सी है तो आपका आंसर होगा प्रिटोरिया। अगर आपसे पूछा जाए न्यायिक राजधानी कौन सी है तो वो है ब्लोमफॉन्टेन, ठीक है फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट है ये। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस महाद्वीप को मरुस्थलीय महाद्वीप भी कहते हैं? तो आंसर इसका जो अफ्रीका महाद्वीप है इसे मरुस्थलीय महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट है ये, जो फ्रेंड्स अभी चार क्वेश्चन आपको करवाने वाला हूँ ना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें से एक क्वेश्चन एग्जाम में कई बार रिपीट हुए हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, अफ्रीका का सबसे उत्तरी बिंदु का क्या नाम है? तो सही आंसर है इसका अल गिराम पॉइंट, जो कि ट्यूनेशिया देश में है अफ्रीका के, वो अफ्रीका महाद्वीप का सबसे उत्तरी बिंदु कहलाता है। अगला प्रश्न हमारा है, अफ्रीका का सबसे पूर्वी बिंदु का क्या नाम है? सही आंसर इसका हैगून पॉइंट जो है ये अफ्रीका का सबसे पूर्वी बिंदु कहलाता है और ये अफ्रीका के सोमालिया देश में है। अगला प्रश्न हमारा है, अफ्रीका का सबसे पश्चिमी बिंदु का क्या नाम है? तो सही आंसर इसका एल मादी पॉइंट जो है अफ्रीका का सबसे पश्चिमी बिंदु कहलाता है और ये सेनेगल देश में स्थित है अफ्रीका के।
अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप का सबसे दक्षिणतम बिंदु का क्या नाम है? तो सही आंसर इसका कैप अगुलहस जो है ये अफ्रीका महाद्वीप का सबसे दक्षिणतम बिंदु कहलाता है। और फ्रेंड्स अगर आपको ऑप्शन में कभी-कभी ना कैप ऑफ गुड होप भी दिया हो सकता है, ठीक है, मतलब फ्रेंड्स आपने ये ध्यान रखना है कि जो कैप ऑफ गुड होप है ना ये इसका सही आंसर नहीं है, इसका सही आंसर है कैप अगुलहस, ठीक है फ्रेंड्स। पर ज़्यादातर कहीं कहीं बुक में ना कैप ऑफ गुड होप भी दे रखा है जो कि गलत है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, सहारा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? तो सही आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है सहारा मरुस्थल। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी नदी का क्या नाम है? तो आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में बहने वाली नील नदी जो है ये विश्व की सबसे लंबी नदी है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप में कितने मानक समय हैं? तो पता आपको पता होना चाहिए छः मानक समय है, मतलब छः स्टैंडर्ड टाइम है अफ्रीका महाद्वीप में। और हमारे देश में सिर्फ एक स्टैंडर्ड टाइम है, मतलब एक मानक रेखा है जो कि इलाहाबाद के नैनी से होकर गुजरती है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप की दूसरी सबसे बड़ी झील का क्या नाम है? तो आंसर इसका जो तंगानिका झील है ये अफ्रीका महाद्वीप की दूसरी सबसे बड़ी झील है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, करीबा बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर इसका जम्बेजी नदी पर स्थित है करीबा बांध। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप की आयतन के हिसाब से सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो आंसर इसका जो कांगो नदी है जिसको कि हम जारी नदी भी बोलते हैं, ये आयतन के हिसाब से मतलब वॉल्यूमिनस रिवर है ये, मतलब इसमें सबसे ज़्यादा पानी बहता है वो है, ठीक है। और फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा जाए कि दुनिया की सबसे बड़ी आयतन के हिसाब से बड़ी नदी कौन सी है, तो वो है फ्रेंड्स अमेजन नदी, ठीक है। और सबसे लंबी नदी है नील नदी, ठीक है फ्रेंड्स। हमें ध्यान रखना है आयतन के हिसाब से सबसे बड़ी नदी पूछा गया था यहाँ पे, तो वो है अफ्रीका की कांगो नदी और दुनिया की है अमेजन नदी। अगर आपसे पूछा जाए कि लंबी नदी कौन सी है दुनिया की, तो वो होगा नील नदी। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप के पूर्व में कौन सा महासागर स्थित है? तो आंसर इसका हिंद महासागर स्थित है अफ्रीका महाद्वीप के पूर्व में। और फ्रेंड्स अगर आपसे ये पूछा जाए कि अफ्रीका महाद्वीप के पूर्व में कौन सा सागर स्थित है, ठीक है, तो फ्रेंड्स वो है अरब सागर, ठीक है, अरब सागर स्थित है अफ्रीका महाद्वीप के पूर्व में। अगर महासागर पूछा जाए तो वो है हिंद महासागर। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप के पश्चिम में कौन सा महासागर स्थित है? तो आंसर इसका अटलांटिक महासागर स्थित है अफ्रीका महाद्वीप के पश्चिम में। अगला प्रश्न कर लेते हैं, सुएज नहर किन दो सागर को जोड़ती है? तो आंसर इसका लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ती है सुएज नहर। अगला प्रश्न कर लेते हैं, शुतुरमुर्ग नामक विशाल चिड़िया जो अफ्रीका में पाई जाती है वो अफ्रीका के किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो आंसर इसका जो अफ्रीका का कालाहारी मरुस्थल है वहाँ पे शुतुरमुर्ग नामक जो विशाल चिड़िया है वो पाई जाती है। और फ्रेंड्स अगर आपसे एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि शुतुरमुर्ग नामक विशाल चिड़िया कहाँ पाई जाती है, अगर आपको कालाहारी मरुस्थल ना दिया हो तो आपको अफ्रीका महाद्वीप दिया होगा। फ्रेंड्स ये मेरे तीन चैनल हैं, इसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है।
बहुत ही एक्सपर्ट लेवल का पढ़ाया जाता है जो भी पढ़ाया जाएगा आपको। अगला प्रश्न कर लेते हैं, कौन सा देश क्रोमियम सबसे ज़्यादा उत्पन्न करता है? तो आंसर है जो दक्षिण अफ्रीका है, अफ्रीका महाद्वीप का, वो सबसे ज़्यादा क्रोमियम पैदा करता है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा द्वीपीय देश कौन सा है? तो आंसर इसका जो मेडागास्कर है, ये अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा द्वीपीय देश है। फ्रेंड्स अगर हम बात करें मेडागास्कर की, फ्रेंड्स अगर सपोज करो ये अफ्रीका महाद्वीप है, ठीक है, यहाँ पे फ्रेंड्स मेडागास्कर है, ठीक है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप को कौन सी रेखा दो हिस्से में बांटती है? तो आंसर इसका जो भूमध्य रेखा है ये अफ्रीका महाद्वीप को दो हिस्से में बांटती है। फ्रेंड्स भूमध्य रेखा को हम विषुवत रेखा भी बोलते हैं, ठीक है, विषुवत रेखा या बोलो जीरो डिग्री अक्षांश भी बोलते हैं, और इसको हम इक्वेटर भी बोलते हैं इंग्लिश में। तीन नाम है इसके। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? तो आंसर इसका जो नाइजीरिया है, ये अफ्रीका महाद्वीप का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें नाइजीरिया देश की, जो कि अफ्रीका महाद्वीप में है, इसकी राजधानी है अबूजा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, किस महाद्वीप को गर्म महाद्वीप भी कहते हैं? तो आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप जो है इसे गर्म गर्म महाद्वीप भी कहते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे जो सबसे गर्म रेगिस्तान है सहारा डेजर्ट, सहारा रेगिस्तान, वो अफ्रीका महाद्वीप में ही स्थित है, इसलिए इस महाद्वीप को गर्म महाद्वीप भी कहते हैं। अगला प्रश्न कहते कर लेते हैं, अफ्रीका अफ्रीका के किस देश में सबसे ज़्यादा जनसंख्या हिंदू जनसंख्या पाई जाती है? तो आंसर इसका जो मॉरिशस है ये अफ्रीका महाद्वीप का ऐसा देश है जहाँ पे सबसे ज़्यादा ज़्यादा हिंदू जनसंख्या पाई जाती है। और फ्रेंड्स यहाँ पे ना ज़्यादातर जो लोग हैं ना वो इंडियन हैं, ठीक है, इंडियन लोग यहाँ रहते हैं। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें मॉरिशस की, ये भी एक द्वीपीय महाद्वीप है अफ्रीका का। और फ्रेंड्स जो मॉरिशस है इसकी राजधानी भी पता होनी चाहिए आपको, इसकी राजधानी है पोर्ट लुइस। अगला प्रश्न कर लेते हैं, विश्व का सबसे बड़ा स्थल प्राणी अफ्रीकन हाथी और जिराफ किस महाद्वीप पर पाए जाते हैं? तो आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में पाए जाते हैं सबसे बड़ा स्थल प्राणी यानी कि अफ्रीकन हाथी और जिराफ। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप को किस नदी को, अफ्रीका महाद्वीप के किस नदी को पाम तेल की नदी भी कहते हैं? तो आंसर इसका जो नाइजर नदी है अफ्रीका महाद्वीप का, इसे पाम तेल पाम तेल की नदी के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, स्टेनली जलप्रपात अफ्रीका महाद्वीप के किस नदी पर स्थित है? तो आंसर इसका कांगो नदी पर स्थित है स्टेनली जलप्रपात। अगला प्रश्न कर लेते हैं, सुएज नहर की लंबाई कितनी है? तो आंसर इसका एक सौ तिरानवे किलोमीटर 30 मीटर जो है ये सुएज नहर की लंबाई है। फ्रेंड्स ये जो मतलब एक सौ तिरानवे पॉइंट तीस है, ये मैंने गूगल से चेक किया है, ठीक है। अगर फ्रेंड्स आपको इसमें थोड़ी कंफ्यूजन होती है तो फ्रेंड्स एक बार आप गूगल पे चेक कर लेना, क्योंकि कहीं कहीं बुक पे ना 126 भी दे रखा है, 130 भी दे रखा है, पर फ्रेंड्स ये गलत है, ठीक है। पर गूगल पे जो दे रखा है वो एक सौ तिरानवे दे रखा है, तो ये सही है।
अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका के किस देश में एटलस पर्वत फैला हुआ है? तो सही आंसर इसका जो मोरक्को और अल्जीरिया देश है अफ्रीका का, यहाँ पे एटलस पर्वत स्थित है। और फ्रेंड्स एग्जाम में क्वेश्चन और भी पूछा जाता है कि जो इबन बतूता था, इबन बतूता था जो भारत में यात्री आया था वो किस देश से आया था? तो आपको पता होना चाहिए अफ्रीका देश से आया था इबन बतूता। और फ्रेंड्स अगर आपको ऑप्शन में अफ्रीका ना दिया हो तो मोरक्को देश भी दिया हो सकता है, तो दोनों आंसर सही हैं, ठीक है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप को एशिया महाद्वीप से कौन सा सागर अलग करता है? तो आंसर इसका जो लाल सागर है ये अफ्रीका महाद्वीप को एशिया महाद्वीप से अलग करता है। अगला प्रश्न है, नाइजर नदी, नाइजर नदी किस महाद्वीप में बहती है? तो आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में बहती है नाइजर नदी। अगला प्रश्न कर लेते हैं, सेनेगल नदी किस महाद्वीप में बहती है? तो सही आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में बहती है सेनेगल नदी। अगला प्रश्न कर लेते हैं, कांगो नदी किस महाद्वीप में बहती है? तो सही आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में बहती है कांगो नदी। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप के उत्तर में कौन सा सागर है? तो आंसर इसका भूमध्य सागर स्थित है अफ्रीका महाद्वीप के उत्तर में। अगला प्रश्न कर लेते हैं, ऑरेंज नदी किस महाद्वीप में बहती है? सही आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में बहती है ऑरेंज नदी। अगला प्रश्न है, जाम्बेजी नदी किस महाद्वीप में बहती है? सही आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में बहती है जाम्बेजी नदी। अगला प्रश्न है, वान नदी किस नदी की सहायक नदी है? सही आंसर इसका ऑरेंज नदी की सहायक नदी है वान नदी। अगला प्रश्न है, वोल्टा नदी किस महाद्वीप में बहती है? सही आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में बहती है वोल्टा नदी। अगला प्रश्न कर लेते हैं, लिम्पोपो नदी किस महाद्वीप में बहती है? सही आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में बहती है लिम्पोपो नदी। मतलब फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन मैं आपको करवा दूंगा जहां तक एक टीचर ना पेपर सेट करते टाइम सोच सकता है। तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूँ अफ्रीका महाद्वीप के, एक एक क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है इसमें। अगला प्रश्न है, नूबियन रेगिस्तान किस महाद्वीप में स्थित है? सही आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है नूबियन रेगिस्तान। अगला प्रश्न कर लेते हैं, दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन से महात्मा गांधी को उतार दिया गया था? तो आंसर इसका जो पीटर मैरिट पीटर मैरिट्सबर्ग है दक्षिण अफ्रीका का रेलवे स्टेशन, यहाँ से महात्मा गांधी को ट्रेन से उतार दिया गया था, ठीक है, यहाँ पे देता हूँ, ट्रेन से उतार दिया गया था। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका का कौन सा शहर स्वर्ण उत्पादों के लिए प्रसिद्ध है? तो आंसर इसका जो जोहान्सबर्ग जोहान्सबर्ग शहर है अफ्रीका महाद्वीप का, वो स्वर्ण स्वर्ण उत्पादों के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, विश्व की सबसे बड़ी हीरे की खान कौन सी है? तो आंसर इसका दक्षिण अफ्रीका में स्थित किम्बरले खान जो है, किम्बरले खान जो है ये विश्व की सबसे बड़ी हीरे की खान कहलाती है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप का क्षेत्रफल कितना है? सही आंसर इसका 3.3 करोड़ वर्ग किलोमीटर जो है ये अफ्रीका महाद्वीप का क्षेत्रफल है। और फ्रेंड्स जो एग्जैक्ट वैल्यू है वो भी मैं आपके लिख देता हूँ, ये भी मैंने गूगल से लिया है। ये है फ्रेंड तीन करोड़ सैंतीस लाख, ठीक है, या आप बोलो तीन करोड़ तीन लाख पचहत्तर हजार चार सौ एटी नाइन स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है फ्रेंड्स। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप विश्व के क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत है? तो आंसर है बीस पॉइंट चार प्रतिशत है अफ्रीका महाद्वीप विश्व के क्षेत्रफल का।
अगला प्रश्न कर लेते हैं, विक्टोरिया झील किस महाद्वीप में स्थित है? तो आंसर इसका अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है विक्टोरिया झील। अगला प्रश्न कर लेते हैं, किस महाद्वीप को भविष्य का महाद्वीप भी कहते हैं? सही आंसर इसका जो अफ्रीका महाद्वीप है इसे भविष्य का महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप का कौन सा देश विषुवत रेखा पर स्थित है? सही आंसर है जो साओ टोमो है, साओ टोमो देश जो है अफ्रीका महाद्वीप का, ये विषुवत रेखा पर स्थित है। और फ्रेंड्स ये साओ टोमो है ये एक द्वीपीय महाद्वीप है, ठीक है, द्वीपीय महाद्वीप है अफ्रीका का। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप के छह द्वीपीय देश कौन से हैं? तो सही आंसर इसका जो मेडागास्कर है, कोमो, कोमोरस है, सेशल्स है, मॉरिशस है, साओ टोमो और कैप वर्डे, ये अफ्रीका महाद्वीप के छह द्वीपीय देश हैं। अगला प्रश्न कर लेते हैं, विषुवत रेखा अफ्रीका के कितने देशों से होकर गुजरती है? तो आंसर इसका सात देशों से होकर गुजरती है विषुवत रेखा अफ्रीका के। आखिरी क्वेश्चन कर लेते हैं इस वीडियो का, विषुवत रेखा अफ्रीका के, के कौन से सात देशों से होकर गुजरती है? तो आंसर इसका Sao Tome, Gabon, Congo, Congo गणतंत्र जिसको कि हम ज़ायरे के नाम से भी जानते हैं, युगांडा, केनिया और सोमालिया। मतलब फ्रेंड्स ये सात देश हैं अफ्रीका के जहाँ से विषुवत रेखा यानी कि जीरो डिग्री इक्वेटर या बोलो भूमध्य रेखा गुजरती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये। फ्रेंड्स जितने भी क्वेश्चन अफ्रीका महाद्वीप बनते थे इंपॉर्टेंट मैंने आपको करवा दिए। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी। फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था कि इस वीडियो में आपको नब्बे क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ। जब आपके नब्बे क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे मैं आपको यही क्वेश्चन एक बार रिवाइज भी करवाने वाला हूँ। उसके बाद दो क्वेश्चन का ही मैंने टेस्ट रखा है। टेस्ट का आंसर आपने मुझे कमेंट करके ज़रूर देना है, पर पहले मैंने आपको जो नब्बे क्वेश्चन करवाए हैं वो एक बार रिवाइज करवा देता हूँ। फ्रेंड जो दो स्टूडेंट सबसे पहले मुझे आंसर कर देंगे इस क्वेश्चन का, उसको एक मैं GK की, उनको मैं GK की बुक गिफ्ट करने वाला हूँ। तो आपने मुझे अपना कमेंट, अपना आंसर कमेंट करके ज़रूर देना है, पर पहले मैं आपको एक बार रिवाइज करवा देता हूँ। और फ्रेंड्स ये GK को याद करने का सबसे बेस्ट तरीका है। पहला क्वेश्चन है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप का क्या नाम है? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप। किस महाद्वीप को तीनों रेखाएं कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा काटती हैं? तो आंसर है अफ्रीका महाद्वीप। विक्टोरिया झील किस नदी पर स्थित है? सही आंसर है जम्बेजी नदी। ऐसा कौन सा महाद्वीप है जो चारों गोलार्ध में स्थित है? सही आंसर है अफ्रीका महाद्वीप। जिब्राल्टर जलसंधि किन दो महाद्वीप को आपस में अलग करती है? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप मोरक्को और यूरोप महाद्वीप स्पेन। किस महाद्वीप को काला और अंध महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप। एटलस पर्वत किस महाद्वीप में स्थित है? आंसर है इसका अफ्रीका महाद्वीप। एटलस पर्वत की सबसे ऊंची चोटी का क्या नाम है? आंसर है टॉपकल। किस क्षेत्र को अफ्रीका में नील नदी का उपहार भी कहते हैं? आंसर है मिस्र, इजिप्ट। दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा रेगिस्तान डेजर्ट कौन सा है? आंसर है सहारा रेगिस्तान अफ्रीका। दुनिया का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान कौन सा है? आंसर है सहारा रेगिस्तान अफ्रीका।
अफ्रीका में बहने वाली जायरे नदी का दूसरा नाम क्या है? आंसर है कांगो नदी। अफ्रीका में कौन सी झील भूमध्य रेखा से होकर गुजरती है? आंसर है विक्टोरिया झील। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊँचे शिखर का क्या नाम है? आंसर है किलिमंजारो, पाँच हज़ार आठ सौ पंचानवे मीटर, तंजानिया में। कालाहारी रेगिस्तान किन दो नदियों के बीच स्थित है? आंसर है ऑरेंज नदी और जाम्बेजी नदी। किस महाद्वीप में सबसे ज़्यादा देश हैं? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप। दुनिया का दूसरा सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला महाद्वीप कौन सा है? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका की कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है? आंसर है कांगो नदी। अफ्रीका की कौन सी नदी मकर रेखा को दो बार काटती है? आंसर है लिम्पोपो नदी। विश्व का सबसे गर्म स्थान कौन सा है? आंसर है अल अजीजिया, लीबिया में। अफ्रीका महाद्वीप और दुनिया की सबसे बड़ी झील का क्या नाम है? आंसर है विक्टोरिया झील। अफ्रीका महाद्वीप के किस झील को धुआँ जो गरजे भी कहा जाता है? आंसर है विक्टोरिया झील। अफ्रीका महाद्वीप के उत्तरी पूर्वी हिस्से को क्या कहते हैं? आंसर है horn of Africa. Horn of Africa Africa की सींग में कितने देश शामिल हैं? आंसर है तीन। हॉर्न ऑफ अफ्रीका में तीन देश कौन से हैं? तो आंसर है इथोपिया, सोमालिया और जिबूटी। अफ्रीका में सबसे अधिक जल विद्युत पैदा करने वाला करीबा बाँध किस नदी पर है? आंसर है जाम्बेजी नदी। अफ्रीका में आसवान बाँध किस नदी पर स्थित है? आंसर है नील नदी। आसवान बाँध, नासेर बाँध किस नदी पर स्थित है? आंसर है नील नदी। नील नदी कहाँ से निकलती है? आंसर है विक्टोरिया झील, युगांडा। नील नदी कहाँ खत्म होती है? आंसर है भूमध्य सागर। किस महाद्वीप को पठारी महाद्वीप भी कहते हैं? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका महाद्वीप में कितने देश हैं? आंसर है चौवन। अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा ज्वालामुखी कौन सा है? माउंट किलिमंजारो। अफ्रीका के किस देश को वनों का देश भी कहते हैं? आंसर है कांगो। विश्व की सबसे बड़ी महान भ्रंश घाटी ग्रेट रिफ्ट वैली किस महाद्वीप में स्थित है? आंसर है अफ्रीका। फ्रेंड्स, आप ये वीडियो मेरे official YouTube channel Ravi study I Q G K पर देख रहे हो। स्वेज नहर अफ्रीका के किस देश से होकर गुजरती है? आंसर है मिस्र। मोजाम्बिक चैनल जलसंधि अफ्रीका के इन दो देशों में जोड़ती है। आंसर है मेडागास्कर और मोजाम्बिक। कालाहारी रेगिस्तान किस महाद्वीप में स्थित है? आंसर है अफ्रीका। कालाहारी रेगिस्तान अफ्रीका के इन देशों में फैला हुआ है। आंसर है नामीबिया, बोत्सवाना और दक्षिण अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है? आंसर है अल्जीरिया। अफ्रीका महाद्वीप का सबसे छोटा देश का क्या नाम है? आंसर है सेशेल्स। अफ्रीका के उष्णकटिबंधीय क्षेत्र को क्या कहा जाता है? आंसर है सवाना। अफ्रीका के शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र को क्या कहा जाता है? आंसर है वेल्ड। अफ्रीका महाद्वीप के किस देश को एशिया और यूरोप का जंक्शन कहा जाता है? आंसर है मिस्र। नील नदी की दो सहायक नदी कौन सी है? आंसर है नीली नील नदी और श्वेत नील नदी। अफ्रीका का जंजीबार और पेम्बा द्वीप विश्व में क्यों प्रसिद्ध है? आंसर है लौंग के उत्पादन।
लिविंगस्टोन जलप्रपात अफ्रीका की किस नदी पर स्थित है? आंसर है कांगो नदी। अफ्रीका की तीन राजधानी का क्या नाम है? आंसर है केपटाउन विधायी राजधानी, प्रिटोरिया कार्यपालिका राजधानी, ब्लोमफांटेन न्यायिक न्यायिक राजधानी। किस महाद्वीप को मरुस्थलीय महाद्वीप भी कहते हैं? आंसर है अफ्रीका। अफ्रीका का सबसे उत्तरी बिंदु का क्या नाम है? आंसर है अलगिराम पॉइंट, ट्यूनेशिया। अफ्रीका का सबसे पूर्वी बिंदु का क्या नाम है? आंसर है हैगून पॉइंट, सोमालिया। अगला प्रश्न है, अफ्रीका का सबसे पश्चिमी बिंदु का क्या नाम है? आंसर है एलमादी पॉइंट, सेनेगल। अफ्रीका महाद्वीप का सबसे दक्षिणतम बिंदु का क्या नाम है? आंसर है कैप अगुलहस। सहारा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप। विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? नील नदी। अफ्रीका महाद्वीप में कितने मानक समय है? आंसर है छः। अफ्रीका महाद्वीप की दूसरी सबसे बड़ी झील का क्या नाम है? आंसर है तंगानिका झील। करीबा बाँध किस नदी पर स्थित है? आंसर है जम्बेजी नदी। अफ्रीका महाद्वीप की आयतन के हिसाब से सबसे बड़ी नदी कौन सी है? आंसर है कांगो नदी, जायरे। अफ्रीका महाद्वीप के पूर्व में कौन सा महासागर स्थित है? आंसर है हिंद महासागर। अफ्रीका महाद्वीप के पश्चिम में कौन सा महासागर स्थित है? अटलांटिक महासागर। सुएज नहर किन दो सागर को जोड़ती है? आंसर है लाल सागर, भूमध्य सागर। शुतुरमुर्ग नामक विशाल चिड़िया अफ्रीका में कहाँ पाई जाती है? आंसर है कालाहारी मरुस्थल। कौन सा देश क्रोमियम सबसे ज्यादा उत्पन्न करता है? आंसर है दक्षिण अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी द्वीपीय देश कौन सा है? आंसर है मेडागास्कर। अफ्रीका महाद्वीप को कौन सी रेखा दो हिस्से में बांटती है? आंसर है भूमध्य रेखा। अफ्रीका महाद्वीप का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? आंसर है नाइजीरिया। किस महाद्वीप को गर्म महाद्वीप भी कहते हैं? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका किस देश में सबसे ज्यादा हिंदू जनसंख्या पाई जाती है? आंसर है मॉरिशस। विश्व का सबसे बड़ा स्थल प्राणी अफ्रीकन हाथी और जिराफ किस महाद्वीप में पाया जाता है? आंसर है अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप को किस नदी, अफ्रीका महाद्वीप के किस नदी को पाम तेल नदी के नाम से भी जाना जाता है? आंसर है नाइजर नदी। स्टेनली जलप्रपात अफ्रीका किस नदी पर स्थित है? आंसर है कांगो नदी। सुएज नहर की लंबाई कितनी है? एक सौ तिरानवे पॉइंट तीस किलोमीटर। अफ्रीका के किस देश में एटलस पर्वत फैला हुआ है? आंसर है मोरक्को और अल्जीरिया देश में। अफ्रीका महाद्वीप को एशिया महाद्वीप से कौन सा सागर अलग करता है? आंसर है लाल सागर। नाइगर नदी किस महाद्वीप में बहती है? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप में। सेनेगल नदी किस महाद्वीप में बहती है? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप में। कांगो नदी किस महाद्वीप में बहती है? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप में। अफ्रीका महाद्वीप के उत्तर में कौन सा सागर है? आंसर है भूमध्य सागर। ऑरेंज नदी किस महाद्वीप में बहती है? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप में। जाम्बेजी नदी किस महाद्वीप में बहती है? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप में। वान नदी किस नदी की सहायक नदी है? आंसर है ऑरेंज नदी। वोल्टा नदी किस महाद्वीप में बहती है? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप। लिम्पोपो नदी किस महाद्वीप में बहती है? आंसर है अफ्रीका। नूबियन रेगिस्तान किस महाद्वीप में स्थित है? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप में।
दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन से महात्मा गांधी को ट्रेन से उतार दिया गया था? तो आंसर है पीटर मैरिट्सबर्ग। अफ्रीका का कौन सा शहर स्वर्ण उत्पादों के लिए प्रसिद्ध है? आंसर है जोहान्सबर्ग। विश्व की सबसे बड़ी हीरे की खान कौन सी है? आंसर है किम्बरले खान, दक्षिण अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप का क्षेत्रफल कितना है? आंसर है 3.3 करोड़ वर्ग किलोमीटर। दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप विश्व के क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत है? आंसर है 20.4 प्रतिशत। विक्टोरिया झील किस महाद्वीप में स्थित है? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप में। किस महाद्वीप को भविष्य का महाद्वीप भी कहते हैं? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप को। अफ्रीका महाद्वीप का कौन सा देश विषुवत रेखा पर स्थित है? आंसर इसका साओ टोमे। अफ्रीका महाद्वीप के छह द्वीपीय देश कौन से हैं? आंसर है Madagascar, Comoros, Seychelles, Mauritius, Sao Tome और कैप वर्डे। विषुवत रेखा अफ्रीका कितने देशों से होकर गुजरती है? आंसर है सात। आखिरी क्वेश्चन कर लेते हैं इस वीडियो का। विषुवत रेखा अफ्रीका के कौन से सात देशों से गुजरती है? आंसर है साओ टोमे, गैबोन, कांगो, कांगो गणतंत्र, जायरे, युगांडा, केनिया और सोमालिया। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 90 के आसपास क्वेश्चंस करवाए। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये सारे के सारे क्वेश्चंस हमेशा के लिए इसी वीडियो में याद हो गए होंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो अपने वीडियो को लाइक जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आपके फ़ोन पर मिल जाए। फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था कि जब मैं आपको ये नब्बे क्वेश्चन करवा दूंगा, रिवाइज भी करवा दूंगा, उसके बाद मैंने आपके दो क्वेश्चन का टेस्ट रखा है। दोनों क्वेश्चन फ्रेंड्स वही हैं जो मैंने आपको ऊपर करवाए हैं। तो पहला क्वेश्चन है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप का क्या नाम है? दूसरा है, विक्टोरिया झील किस नदी पर स्थित है? फ्रेंड्स, आपने दोनों क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट करके जरूर देना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आपके फोन पर मिल जाए। और फ्रेंड्स, अगर आपके फैमिली में या आपके फ्रेंड सर्कल में कोई भी ऐसा स्टूडेंट है जो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहा है, उसके साथ फ्रेंड्स इस चैनल के लिंक को आप शेयर करिए ताकि उनको भी इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाए। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं मेरे और भी यूट्यूब चैनल है। अगर आपने मैथ्स और रीजनिंग पढ़ना है बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल का, तो फ्रेंड्स आपको आना पड़ेगा RAVI Study IQ maths पर। अगर आपने फ्रेंड्स इंग्लिश और हिंदी की कोचिंग करनी है तो आपको आना पड़ेगा RAVI Study IQ English पर। और एक मेरा मोटिवेशनल और एक टेक का चैनल भी है, वो है रवि टेक टॉक। फ्रेंड्स, आप इन तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपने एग्जाम के लिए और लाइफ से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती रहे। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, अगर आप ये सोचते हो कि हम दिल्ली जाएंगे तो ही हमारा एग्जाम क्लियर होगा, तो फ्रेंड्स आप इस भ्रम को अपने दिमाग से निकाल दो, क्योंकि फ्रेंड्स जो भी हमारे चैनल पे पढ़ाया जाएगा ना आपको बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल का पढ़ाया जाएगा। तो फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.